रम रम गाईज तो आज मैं लेके आया हूँ गोंद के लड़ू को ये जो आप देख रहे हैं वो है रो गोंद और ये वॉलनट और ये तीनों है वॉलनट, कैश्यूनट्स एंड आलमंट्स तो गोंद को हमने घी में फ्राय कर लिया है तो सभी चीजों को हमने देशी घी में फ्राय कर लिया है आप इसके अलावा भी इसमें ड्राइफ रूट्स एड़ कर सकते है फिक को हम ग्राइड नहीं कर सकते हैं इसलिए हम उसे कट कर रहे हैं तो ठंडी के दिन चल रहे हैं चर के हिसाब से हमें डाइट में चींजर करने होते हैं हमने सभी प्राइड इंग्रीडियंस को ग्राइड कर लिया है तो हमें इसके प्रॉपर बॉल्स बनाने के लिए थोड़ा सा घी एड़ करना पड़ेगा अरे हमने स्वीटनेस तो इसमें एड़ी ने किया तो मैं यूज आपसे बॉल का साइज चेंज कर सकते हैं बस फुटबॉल की तरह साइज मत बनाना तो गाइस टुन टुन मौसी के ला जवाब एनरजी लड़ू तयार है